दोस्तों, 28 दिसंबर को consumer protection direct selling rule 2021 Bharat में ड्राफ्ट होने के बाद शुरू होने जा रहे डायरेक्ट सेलिंग के स्वर्णिम युग में आपका स्वागत है। क्योंकि दोस्तों, ये जो बिल ड्राफ्ट हुआ है, ये डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री के बिजनेस को आसमान पे ले जाएगा। जिस डायरेक्ट सेलिंग बिल का पिछले लंबे समय से इंतजार था, वो डायरेक्ट सेलिंग बिल दोस्तों हमारे बीच में आ गया है। आज मैं डिटेल में इस बिल की कुछ बातें आपके साथ डिस्कस करूंगा। इस बिल के अंदर 13 पॉइंट्स को कवर किया गया है और डिटेल में 15 पेज पे एक एक चीज को डिफाइन किया गया है। आज डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री क्या है, चिट फंड और पिरामिड स्कीम्स क्या हैं, मनी सर्कुलेशन स्कीम्स क्या हैं, दोस्तों ये क्लियर हो गया है। और आज डायरेक्ट सेलिंग में काम करना और भी ज्यादा सुरक्षित हो गया है। दोस्तों, इस बिल में कंज्यूमर की सुरक्षा के लिए बहुत ही बेहतरीन प्रावधान है। सबसे पहला पॉइंट कूलिंग ऑफ पीरियड, यानी कोई भी डिस्ट्रीब्यूटर जब किसी भी कंपनी के साथ जुड़ता है, कोई भी डिस्ट्रीब्यूटर जब किसी भी कंपनी से प्रोडक्ट परचेज करता है, दोस्तों उस कंज्यूमर के पास एक कूलिंग ऑफ पीरियड दिया गया है ताकि वो एक महीने में, डेढ़ महीने में अगर उसका मन करता है वो कंपनी को प्रोडक्ट वापस करके अपना पैसा वापस ले सकता है, ताकि कंज्यूमर किसी भी तरीके से अपने आप को ठगा हुआ महसूस ना करे। जबकि आज हम मार्केट में देखते हैं ऐसी बहुत सारी कंपनियां हैं जो प्रलोभन देके, मिस सेलिंग करके, मिस गाइडेंस करके अपना कोई पैकेज या कोई डमी प्रोडक्ट या कोई एजुकेशनल प्रोडक्ट या कोई क्रिप्टो कॉइन बेच देती हैं। और जब एक महीने के बाद उस कंज्यूमर को यह महसूस होता है, एहसास होता है कि जो प्रोडक्ट उसको दिया गया है वो प्रोडक्ट उतने वर्थ या उतने वैल्यू का नहीं है, और वो उस प्रोडक्ट को वापस करके अपना पैसा जब लेना चाहता है, बहुत सारी कंपनियों में वो रिटर्न की पॉलिसी नहीं होती, तो उस वक्त वो कंज्यूमर अपने आप को ठगा हुआ महसूस करता है। लेकिन जो प्योर डायरेक्ट सेलिंग कंपनी होगी दोस्तों, वो प्योर डायरेक्ट सेलिंग कंपनी को उस कूलिंग ऑफ पीरियड को मानना होगा और उस कूलिंग ऑफ पीरियड के अंदर अंदर अगर कोई कंज्यूमर अपने पैसे वापस लेना चाहता है तो वो पैसे वापस ले सकता है। तो कूलिंग ऑफ पीरियड बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों कंज्यूमर के लिए। दूसरा, इस बिल के अंदर डिफाइन किया गया है कि डायरेक्ट सेलर के कुछ दायित्व हैं, कुछ ड्यूटीज हैं। डायरेक्ट सेलर वो व्यक्ति है जो किसी कंपनी द्वारा एक रजिस्टर्ड व्यक्ति है जो कंपनी के प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को कंज्यूमर तक, प्रोस्पेक्ट तक, ग्राहकों तक पहुंचाता है। और डायरेक्ट सेलर और कंपनी का एक रिटर्न एग्रीमेंट होगा जिसमें कोई भी कंपनी उस डायरेक्ट सेलर के साथ किसी तरह की कोई चीटिंग ना कर सके। और तीसरी जो चीज है दोस्तों, डायरेक्ट सेलिंग कंपनी को डिफाइन किया गया। डायरेक्ट सेलिंग कंपनी मीन क्या है? यानी डायरेक्ट सेलिंग कंपनी एक ऐसी कंपनी जो अपने प्रोडक्ट्स को, अपनी सर्विसेज को डायरेक्ट सेलर्स के थ्रू ग्राहकों को बेचती है। और वो डायरेक्ट सेलिंग कंपनी किसी मनी सर्कुलेशन एक्टिविटी में, किसी पिरामिड स्कीम्स में, किसी स्कैम में किसी चिट फंड एक्टिविटी में इन्वॉल्व ना हो। अगर वो कंपनी पिरामिड स्कीम है, एनरोलमेंट मेंबर स्कीम है जिसपे फिक्स्ड पेयर इनकम और ये चीजें आती हैं, या कोई क्रिप्टो करेंसी है, वो कंपनियां डायरेक्ट सेलिंग में नहीं है, वो डायरेक्ट सेलिंग नहीं है, वो कंपनियां इस एक्ट में नहीं है दोस्तों। तो डायरेक्ट सेलिंग कंपनी को डिफाइन किया है और जो चिट फंड कंपनियां हैं, पिरामिड कंपनियां हैं, उन पिरामिड कंपनियों को भी डिफाइन किया गया है इस बिल में। और वो पिरामिड स्कीम्स, पिरामिड कंपनियां, चिट फंड कंपनियां, मनी सर्कुलेशन कंपनियां, वो कंपनियां बैन हैं, क्योंकि बहुत सारी कंपनियां नेटवर्क मार्केटिंग का इस्तेमाल करके अपने बहुत सारे फेक प्रोडक्ट्स, बहुत सारी फेक क्रिप्टो करेंसी, बहुत सारे फेक जो प्लान्स हैं उनके जरिए मार्केट में मनी रोटेशन करती हैं, चिट फंड करती हैं, डम्मी प्रोडक्ट्स, डम्मी प्रोडक्ट्स जैसे कि कई सारे लोग आते हैं, ये बाबा जी का प्रसाद है, ये 5000 का, इससे आपको फायदा मिलेगा, ऐसा ऐसी चीजें बेचते हैं। कई सारे लोग, अ, बोलते हैं जी ये एजुकेशन की सीडी है 8000 रुपए की। कई सारे लोग कोई भी एक डमी प्रोडक्ट लेके आएंगे और उस प्रोडक्ट से चमत्कार करेंगे। ऐसे जो प्रोडक्ट्स हैं, यानी कि जिन प्रोडक्ट्स का कंज्यूमर, कस्टमर जो पैसा पे करता है, 5000 या 10,000 पे करता है, और वो प्रोडक्ट उतने वर्थ का नहीं है, उतने वैल्यू का नहीं है, तो वो उस प्रोडक्ट के आड़ में, उस डमी प्रोडक्ट के आड़ में मनी सर्कुलेट करने वाली पिरामिड स्कीम्स दोस्तों पूरी तरह से बैन है इस बिल के अंदर। और दोस्तों मैं एक ही चीज कहूंगा कि इस बिल के अंदर कंज्यूमर को हर तरीके से प्रोटेक्शन दी गई है। पीछे ग्राहकों के साथ जो बहुत सारी चीटिंग हुई, ग्राहकों को फेक प्रोडक्ट दिए गए, वर्थलेस प्रोडक्ट दिए गए, ग्राहकों का पैसा डूब गया, ग्राहकों को प्रलोभन दिए गए, उन सब चीजों से ताकि ग्राहक बच सके। और डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री एक साफ सुथरी इंडस्ट्री है और ये साफ सुथरी इंडस्ट्री दोस्तों लोगों तक पहुंच सके, लोगों का भला हो सके और आम लोग इस डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस को पहचान सकें। और दोस्तों इन डायरेक्ट सेलिंग कंपनियों के अंदर जो हमारी 2016 में डायरेक्ट सेलिंग की गाइडलाइंस आई थी, वहां पे उन गाइडलाइंस के अंदर कि जो डिस्ट्रीब्यूशन का तरीका है, जो डिस्ट्रीब्यूशन का चार्ट है, वो चीजें भी डिफाइन थी। इस बिल में कुछ चीजें ऐसी हैं जो अमेंडमेंट की जरूरत है। हर बिल जब भी कोई आता है दोस्तों, उस बिल में पास होने के बाद कुछ ना कुछ अमेंडमेंट होते ही हैं। तो इस बिल में भी 2-3 चीजें हैं जो अमेंड होंगी और ये बिल दोस्तों हमारे लिए वरदान साबित होगा। और अगले वीडियो में हम आपसे शेयर करेंगे कि चिटफंड कंपनी क्या है, पिरामिड स्कीम क्या है, डायरेक्ट सेलिंग क्या है, network marketing with direct selling क्या चीज है, इन चीजों की डिटेल में दोस्तों चर्चा करेंगे। और मैं एक ही चीज कहूंगा कि आप लोगों को अब दिल खोल के काम करने की जरूरत है, क्योंकि डायरेक्ट सेलिंग इंडिया में आज लीगल हो चुकी है, उसको कानूनी मान्यता मिल चुकी है। घबराने की जरूरत नहीं है दोस्तों, हमारा भविष्य डायरेक्ट सेलिंग में सुरक्षित है और स्वर्णिम है।